आज का यह जो वीडियो है उस वीडियो में बहुत ही जरूरी टॉपिक जो है हम कहेंगे इसको इंपोर्टन टॉपिक वो में लेकर आई हो और वो है डिलिटेड टॉपिक्स ओफ क्लास 11 केमेस्ट्री जैसे हम सभी को पता है कि CBST ने 33% सिलेबस जो है वो रेड्यूस कर दिया गया है तो अभी हमने जैसे आपने अगर मेरे प्लेलिस्ट में देखोगी तो मैंने क्लास 10 का बनाया है और बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि माम आप प्लीज क्लास 11 का भी बनाई है और इसलिए मैंने जो है क्लास 11 का भी यहां पर डिलिटेड टॉपिक्स के लिए एक वीडियो बनाया है और जैसे हमें पता ही हमारी पार्ट वन है यह हमारी पार्ट टू है इन दोनों को मिलाकर मैं आपको पेज वाइज एक्स्प्लेनेशन देने वाली हूँ कि CBST ने कौन-कौन से टॉपिक्स जो है वो इस साल पढ़ने के लिए मना किया है या फिर उतक देखो ध्यान से chapter 1 जो है वो है हमारा some basic concepts of chemistry सो some basic concepts of chemistry में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर जो हम topic लेंगे जैसे की nature of matter हुआ concepts of elements, atoms and molecules हुआ यह topic जो है deleted portion में आ जाते है और यह topic आपको दिये है page number 2 and page number 3 पे अब next topic जो है जो chapter 1 में से delete हो चुका है वो है laws of chemical combination and delta's atomic theory और ये जो deleted topic में जो आया है वो आपको मिलेगा page number 11, 12 and 13 पे students जब आप ये page number no down कर रहे हैं तो आप ध्यान से देखिएगा कि अगर page number 13 पे कोई भी last page जब मैं बताती हूँ उस page पे आपको ये देखना है कि ये particular topic जो है ये कहाँ पर finish हो रहा है तो हम वही तक लेंगे हम उस page का कोई भी new topic इसमें include नहीं करेंगे so student I hope आप सभी ने जो है अपनी NCRT open रखी हुई है और साथ में ही NCRT के page number properly no down कर रहे हैं या तो फिर आप अपने screenshot लेकर रख दीजिए था कि आपको बाद में पता चले कि कौन-कौन से जो portion जो है जिसको आपको class 11th के लिए अभी exclude किया गया है okay so अभी हम आते है chapter number 2 पे जो chapter number 2 है उसमें है structure of atom structure of atom में देखो आप ध्यान से यहाँ पर कुछ topics जो है जैसे discovery of electrons, protons, neutrons, then atomic number, isotopes, isobars Thomson's model and its limitation, Rutherford models and its limitation इन सभी topics हो क्यों delete किया है CBSC ने? वो इसलिए deleted portion में कहा गया है क्योंकि यह already आप class 9th में इसके बारे में पढ़ चुके हो और यह जो है जो front pages जो है या फिर beginning वाले जो pages है इस chapter के उसी में यह पूरा portion आ रहा है तो मैं यहाँ पर आपको page number बता देती हूँ वो है page number 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 and 33 आप please mention करके रखिए और एक और student में एक बात आपको और बताऊंगी अगर आप किसी भी competitive exams की preparation कर रहे है तो आपको सभी topics पढ़ने पढ़ेंगे अब आते हैं हम next chapter पर next chapter जो है वो है हमारा classification of elements and periodicity in properties तो classification of elements and periodicity in properties इसमें जो topics जो CBS से ने deleted condition में लाए है वो है significance of classification, brief history of the development of periodic table जैसे कि हम देख सकते है जोबे रेनर्स ट्रायड देन आपका आजाता है न्यू लेंड्स लॉफ ओक्टेव okay, मेंडे लीब्स periodic table ये सभी आजाते हैं इसमें तो ये भी portion जो है आपके इसमें से delete किया गया है और ये page number जो है वो है page number 70, 71, 72 and 73 अब हम आते हैं हमारे next chapter की तरफ and next chapter जो है वो है chemical bonding and molecular structure तो आप यहाँ पर बड़ा साइक देख सकते है and nothing is deleted क्यों कुछ भी नहीं delete हुआ है क्योंकि ये class 12 के लिए बहुत ही important chapter है जब आप इसको read करेंगे NCRT में से आप एक-एक line को, एक-एक question को आपको solve करना है एक-एक concept को समझना है अब आते हैं हम हमारे next chapter की तरफ next chapter जो है वो है हमारा states of matter, gases and liquids यह जो है यह हमारा chapter का name है तो इसमें से देखो क्या-के topic जो है उन्होंने delete किया again I will say that कि front वाला portion deleted नहीं है जो थोड़ा सा back side वाला portion है इस chapter का वो deleted है page number भी मैंने यहाँ पर mention करके दे दिये पहले topics देख लेते, liquification of gases, critical temperature, kinetic energy and molecular speed and next one is liquid state जैसे vapor pressure, viscosity, surface tension although NCRT में इसका से elementary ideas दिये हुए, derivations नहीं है बट फिर भी यह topic excluded है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो page number 147, 148, 149, 150, 151 and 152 so यह portion जो है, इस साल के लिए board ने deleted portion में डाल दिया है now अब हम देखते हमारा chapter number 6 chapter number 6 जो है, वो है chemical thermodynamics chemical thermodynamics में इन्होंने यह जो topic जो है heat capacity, specific heat capacity, criteria for equilibrium यह सभी topics को excluded माना गया है और यह topic सिर्फ और 2 pages पे है, that one is page number 162 and page number 163 अब आते हैं हमारे next chapter की तरफ next chapter जो है, वो है हमारा equilibrium और equilibrium जो chapter जो है, यह two parts में actually divided है one is ionic equilibrium and another one is chemical equilibrium और physical equilibrium भी हम उसको कह सकते हैं तो इस chapter में आप देखोगे लगभग पूरा ही portion क्योंकि practical based इसके काफी सारे concepts आते हैं जब आप class 12 में पढ़ोगे तो इसमें से भी काफी सारे concepts आते हैं इसलिए एक छोट असा topic जो है और वो है hydrolysis of salt वस उतना ही topic जो है इस chapter में से exclude किया गया और वो page number 218 as well as 219 अब हम आते हैं chapter 8 की तरफ chapter 8 से हमारा part 2 book जो है वो start हो जाती है और यह chapter जो है redox reactions अब देखो इस chapter में हम देखेंगे यहाँ पर एक topic है and that one is application of redox reaction so student application of redox reaction as such आपको topic NCRT में नहीं मिलेगा तो आपको इन page number पे देखना है यह page number कौन कौन से देखो 269, 270 and 271 जब आप इन page number पे देखोगे तो वहाँ पर titration से related concept है electrochemical cell से related concept है यही concept जो है इसी concepts को कहा जाता है application of redox reactions जो की इस साल excluded में आता है अब हम आते हमारे next chapter की उपर next chapter जो है वो है hydrogen part 2 hydrogen part 2 में हम देखेंगे कि यहाँ पर two hydrogen compounds की preparation, properties और uses को exclude किया गया है जैसे कि हम देखेंगे hydrogen book में आप NCRT में देखोगे तो यह topic है जैसे dihydrogen dihydrogen पे आप देखोगे page number 278, 279 यह topics deleted है और साथ में ही अगर आप hydrogen peroxide का देखोगे तो उसमें page number 285 and 286 पे यह topics आपको मिलेगे जो की excluded है और एक बार मैं फिर से कहूंगी student इन topics के अलावा अगर कोई भी topic extra अगर उस page पे है तो वो excluded नहीं है for example अगर मैं hydrogen chapter की बात करो तो 286 पे नमबर पे heavy water भी एक topic स्टार्ट हो रहा है उसका paragraph है बट heavy water excluded में नहीं आता है अब हम देखेंगे next chapter next chapter जो है वो है हमारा S block elements अब S block में हम देखेंगे काफी सारी जो important trends है properties वो हम study करेंगे बट जो कुछ compounds जो है उस group से बने हुए उस compound को specially alkaline group से बने हुए उन सभी compounds को exclude किया गया है वो है sodium carbonate, sodium hydrogen carbonate, sodium chloride और इनी का biological importance जो है वो भी exclude किया गया है student आप ये सभी topics जो है class 10 में भी आप पढ़ चुके है और ये page number है वो है 296, 297 and 298 from NCRT अब हम आते हैं इसी chapter के group 2 में group 2 में देखेंगे फिर से बहुत सारी chemical properties और ये सभी include किया गया है और जहाँ पर इनी elements के कुछ compounds जो है उनको फिर से यहाँ पर syllabus में नहीं रखा गया है और ये सभी compounds आपको मिलेंगे page number 302, 303 and 304 पे अब हम आते हमारे next chapter के उपर chapter 11 जो है वो है हमारा sum p block elements अब हम some p block elements में देखते हैं कि यहाँ पर word यूज़ किया sum p block element क्योंकि half portion class 11 में है half portion इसका class 12 में है तो जो interrelated topic है उनको delete नहीं किया गया है तो delete portion कौन सा है? deleted portion जो अगर हम देखेंगे तो इनके कुछ compounds है जिनको हम अभी study नहीं करेंगे जैसे borax हुआ, boric acid हुआ, boron के जो hydride से साथ में aluminum की जो reactions है उन सब को भी deleted category में लाया गया है उनके page number अगर आप देखोगे अगर आप note down कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए 312, 313, 314 अब हम देखते हैं कि carbon के इसी chapter में यह जो हमने जो अभी उपर जो दिखा है यह जो है हमारा group 13 के portion है और यहाँ पर आता है group 14 का portion group 14 में भी important points रखे गया है बट carbon के कुछ compounds है उनको exclude किया गया है silicon के compounds को भी exclude किया गया है तो यह page number में आपको बता देती है और page number है 319, 320, 321 and 322 आप सभी अपने अपनी NCRT में इसको इस साल के exam के लिए cross out करके रखेंगे अब हमारा आ रहा है chapter 12 chapter 12 जो है यह हमारा organic chemistry का first chapter है और बहुत ही जादा important chapter है और इसके concepts हमें अभी class 11 में ही पता हो जानी चाहिए तो अब देखो इस chapter में काफी सारा portion deleted category में आ रहा है वो है page number 348 to 360 तो यह जो portion है, actually क्या किया गया है इस chapter में? यह जो है यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो principles and techniques तो यह principles and techniques वाला पूरा ही portion जो है वो हटा दिया गया है तो आपको इन page number को ध्यान से देखना है कि कौन से page number से कौन से page number तक हटाया गया है अब हम आते हैं chapter 13 पे chapter 13 जो है यह हमारा बहुत ही important chapter है class 12 में भी इसके काफी सारे concepts हम पढ़ते हैं और हमें यह chapter का एक एक लाईने के concept अच्छे से पता होना चाहिए तो इस chapter में से बहुत ही थोड़ा सा portion जो है वो हटाया गया है वो है free radical mechanism of halogenation साथ में combustion and pyrolysis यह जो है आप देखेंगे page number 373 and 374 पे student 374 पे कुछ और भी reactions है तो पूरी reaction deleted नहीं है सिर्फ pyrolysis जो है topic वो deleted है अब हम आते हैं chapter number 14 के तरफ that is environmental chemistry अब environmental chemistry के बारे में जब आप बात कर रहे हो तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा है क्योंकि यह chapter completely deleted है आपको कुछ भी portion इस chapter का नहीं पढ़ना है so student I hope आप सभी को मैंने आज की इस वीडियो में जो जो बताया है वो काफी useful लगा होगा और आप सभी ने उसका properly अपने NCRT में note down करके रखा है okay so again I will say that student if you like my video if you found my video worth watching so please do share with your friends with your friends of other school also अगर आपके कुछ friends अगर दूसरे section में सभी के साथ में यह video share कीजिए and thanks for watching और जितनी भी लोग नए लोग subscribe करना बिलकुल भी नहीं भूलना है thank you students and have a good day ahead